नमस्कार साथियों, सभी को गुड मॉर्निंग, वंदे मातरम, जय हिंद। डियर, स्वागत है आपका अपने ही यूट्यूब चैनल beeru academy पर। डियर, आज हम बात करने आए हैं BED VS DELED के लिए एक नई नोटिस जारी की गई है सुप्रीम कोर्ट के द्वारा और 24 अगस्त को इस केस की अंतिम सुनवाई होना लगभग तय माना जा रहा है। क्या बीएड को प्राथमिक लेवल से आखिर बाहर होना पड़ेगा? तो अगर आप भी इन सब मुद्दों से प्रभावित हैं तो वीडियो पर अंत तक बने रहिएगा। चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन ऑन कर दीजिए, क्योंकि चैनल सिर्फ ऑथेंटिक अपडेट ही मुहैया कराता है। डियर, आइए आपको दिखाते हैं पूरा मामला। जैसा कि आपको पता है डियर कि ये जो केस है ये 2021 में लगभग एक साल पहले इस केस को रजिस्ट्रेशन किया गया था, एसएलपी दायर हुई थी और इस केस में एक साल हो गया। इस पर केवल अभी तारीख पर तारीख लगती रही, लेकिन जो इसकी अगली सुनवाई निर्धारित कर दी गई है वो आप देख पा रहे हैं 24 अगस्त को होना है। और इसके जो जस्टिस हैं वो महोदय हैं सूर्यकांत एंड जस्टिस अनिरुद्ध बोस। 24 अगस्त आपकी स्क्रीन पर दिखाया जा रहा है। और इसका जो सबसे महत्वपूर्ण नोटिस है वो ये है डियर, आप देख पा रहे हैं कि स्टेटस में दिखाया जा रहा है कि pending motion hearing special final disposal at admission stages list before court number bench at फला लिस्टेड, यानी कि इसका जो फाइनल डिस्पोजल है वो आना तय माना जा रहा है 24 अगस्त को। हो सकता है कि इस केस का जो अंतिम डिसीजन है वो 24 अगस्त को आ जाए या इसका जो कहते हैं कि आदेश जो है वो सुरक्षित कर लिया जाए, लेकिन ये तय माना जा रहा है कि अब इसकी जो नई डेट है 24 अगस्त के बाद वो नहीं लगेगी और इस केस को 24 अगस्त को ही एकदम ख़त्म करना तय कर दिया गया है सुप्रीम कोर्ट के द्वारा। देखिए डियर, अब बात करते हैं कि आखिर पक्ष किसका मजबूत है। तो देखिए, बीएड के साथ एनसीटीई पूरी तरीके से तल्लीनता के साथ खड़ी है, केंद्र सरकार भी खड़ी है और उत्तर प्रदेश राज्य की राज्य सरकार भी बीएड अभ्यर्थियों के फेवर में खड़ी नजर आ रही है। लेकिन जो मामला है बीटीसी के साथ वो राजस्थान जोधपुर का डिसीजंस ही एकमात्र जरिया है बीटीसी अभ्यर्थियों के पास, जिसका आधार बनाते हुए उन्होंने सुप्रीम कोर्ट में रिट लगा रखी है। हो सकता है कि बीच का रास्ता निकालते हुए या क्या बीएड को इतनी आसानी से बाहर कर देगी, मैं आपको बता दूं सुप्रीम कोर्ट चाहती तो बीएड को बाहर कर सकती है, लेकिन बीएड को इतना आसानी तरीके से सुप्रीम कोर्ट बाहर नहीं करेगी। वो एनसीटीई को आदेशित कर सकती है कि आप अपने जो गजट में 2018 28 जून में इनको शामिल किए हैं, इनमें जो कमियां हैं उनमें पुनः सुधार करके फिर से आप इसे शामिल कर सकती हैं, या आरटीई एक्ट की जो उपधारा 1 और 2 में जो सही मेंशंस के तरीके से संशोधन नहीं किया गया है उसका भी हवाला सुप्रीम कोर्ट दे करके बीएड के एलिजिबिलिटी को फिर से बरकरार रख सकती है।
लेकिन ये मामला अभी कुछ पेचीदा फंसा हुआ है। बीटीसी के साथ जो है वो मात्र एक राज्य का जो डिसीजन है जोधपुर हाई कोर्ट का, वही एकमात्र उनके साथ जो है वो प्लस पॉइंट है। बाकी आपको बताते हैं कि कुछ प्रदेश ऐसे हैं जहां पर बीएड प्राथमिक लेवल से बाहर है, इन्हीं की तर्ज पर यह मामला कोर्ट में चलाया जा रहा है। देखने वाली बात होगी कि आखिर डिसीजन किसके पक्ष में आता है। लेकिन अगर आप बीएड के अभ्यर्थी हैं तो आप सोचते हैं कि डिसीजन मेरे पक्ष में आए, और वीटीसी के अभ्यर्थी हैं तो बीटीसी वाले सोचते हैं कि डिसीजन हमारे पक्ष में आए। लेकिन सरकार या सुप्रीम कोर्ट ज़रूर ये सोचेगी कि डिसीजन ऐसा हो जो किन्हीं दोनों के बीच के रास्ते से होकर गुजरता हो और दोनों अभ्यर्थियों को इसमें लाभ हो। तो डियर, ये आज का अपडेट वीडियो था। 24 अगस्त को सबसे पहले चैनल के माध्यम से आपको अवगत कराया जाएगा कि क्या हुआ, लेकिन ये तय माना जा रहा है कि 24 अगस्त को इस केस को अब आगे के लिए डिले नहीं किया जाएगा और इसका अंतिम परिणाम आना सुनिश्चित हो गया है। 24 अगस्त को या तो परिणाम आएगा या तो इसका जो आर्डर है वो सुरक्षित कर लिया जाएगा। तो चैनल पर पहली बार आए हैं सब्सक्राइब कर लीजिएगा। जैसे ही महत्वपूर्ण अपडेट आएगी 24 अगस्त को सबसे पहले आपको चैनल के माध्यम से अवगत कराया जाएगा। Thank you.